पिछले दो तीन सालों में साउट की इंडस्ट्री को लेकर सबका परसेप्शन अब ऐसा हो चुका है कि बाई ये लोग आंधी की तरह फिल्म लेकर आएंगे, ठीटर्स में धूम मचाएंगे और धुआधार कलेक्शन करके जाएंगे बहल ये बात पूरी तरह से सच नहीं है, रीजनल सिनमा में भले ही ये फिल्म में फाडू कलेक्शन कर रही हो, लेकिन हिंदी ओडियेंस को तो कई बार घंटा फरकी नहीं पड़ता कि कौन सी साउट फिल्म आई और चली गे रेजिक आँसर की जेलर का हिंदी कलेक्शन सिर्फ 7 करोड था, कमल हचन के मास्टर प्लास मूवी विकरम का हिंदी कलेक्शन पर 10 करोड और इवन थलपति विजय की लियो का हिंदी कलेक्शन सिर्फ 26 करोड था लिंक क्या तुभे पता ही कि कल की 2898 AD का हिंदी बॉक्स अपिस कलेक्शन 292 करोड था मिल ऐसा क्या हुआ कि साउथ सुपर स्टार साउथ में प्रभास जितने बड़े मेगा स्टार तो हैं बट नौर्थ में प्रभास के आस्पास भी नहीं है और जिस स्टार को लोगों ने जोकर तक बता दिया है वो अज नौर्थ साउथ हर जगा इतना डॉमिनेट कैसा कर रहा है और कौन से बात प्रभास को एक ट्रू पैन इडिया स्टार बनाती है जाते हैं आपको तब तक आज ज़रा विडियो को लाइक कर दो फिर चाहिए आप निकोबार से हो या फिर अंडमान तो चलिए समझते हैं कुछ पॉइंट से कैसे प्रभास ने नोइंगली और अननोइंगली एक ऐसा अनबीटिवल स्टार्डम क्रियेट किया देखो आजकल पैन इडिया स्टार्स का एरा चल रहा है और अगर कोई एक स्टार है जिसको सच में ट्रू ब्लू पैन इडिया स्टार बोल सकते हैं तो वह हमारे प्रभास गारू क्योंकि इनकी मूवीज जब रिलीज होती है तो कस्मीर से कन्या कुमारी तक हाउस फूल के बोट्स नजर आते हैं और जैसा कि एक बार स्रके ने कहा था कि वो अपना कच्छा तक बेचने को तयार है धोनी को आई पिल में खरीदने के लिए ठीक वैसा ही प्रोडूसर्स भ को लोगे कि वो पैन इडिया मूवीज करते हैं इसलिए बट पैन इडिया मूवीज तो सावत के बहुत सारे स्टार्स ने की बट प्रभास जितना बड़ा पैन इडिया स्टार कोई नहीं बन पाया तो प्रभास के पैन इडिया स्टार और बाकी सावत स्टार्स के ना बनन प्रभास में बिजी थे, आमिर कंटेंट्र निन बेर सिनेमा करते थे, रितिक मुवी कमी करते थे, जिसके वएसे हिंदी ओर दियोंस को लार्जर दान लाइफ रिफ हीरोस की कमी फील होती थे, और उसी कमी को पूरा किया प्रभास ने और देखो हम सब को पता है कि प्रभास पैन इंडिया स्टार बने बहु बली फ्रेंचाइज से लेकिन पैन इंडिया स्टार बनने से भी जादा मुश्किल ये होता है कि उसे स्टेटेस को मेंटेन करके रखना जिसको करने में प्रभास तो successful हुए लेकिन बाकी South Stars नहीं हो पाए अब question यह आता ही कि प्रभास कैसे successful हुए तो प्रभास के Pan India Star बनने और बाकियों के ना बनने का major reason है consistency After Bahoo वली 2 प्रभास ने consistently अपनी movies को Pan India level पे release किया हाँ सुरू में साहो, रादे सैम और अधिपूर उसके रूप में उन्हें failure face करना पड़ा बट consistently अपनी movies release करने के वैसे प्रभास South के साथ साथ North में भी काफी चर्चे में रहे और उनको लेकर जो negativity उनकी flops की वैसे हुई उस negativity ने भी प्रभास को South के साथ साथ हिंदी मार्केट में relevant रहने में healthy किया और जब फाइनली प्रभास ने अच्छी movies बनाई तो हिंदी audience ने उनके लिए theaters भर दिये और बाकी South South की बात करे तो उनकी mistake यही थी कि वह consistent नहीं रह पाई जैसा कि नानी उन्होंने दसारा को पैन इडिया पर रिलीज किया और ये मूवी साथ में तो चली बर नॉर्थ में पब्लिक ने इस पर कुछ खास इंट्रेस्ट नहीं दिखाया बस एक मूवी के पैन इडिया लेवल पर फेलियर होने के बाद नानी वापस ने रिजनल सिनेमा करने लगी इवन विज़े देवरा कॉंडा जो काफी पॉपुलर है नौर्थ में और उन्होंने भी लाइगर के फेलियर के बाद पैन इडिया लेवल पर काम करने के लिए दुबारा ट्राई ही नहीं किया उन्होंने सिप रिजनल सिनेमा पर फोकस किया इवन राम चरण इन्होंने भी बहुत पहले जंजीर मुवी से हिंदी ओडियन्स का दिल जीतना चाहा बट जंजीर देख कि हिंदी ओडियन्स का दिल का भडोसा हो गया और फेलियर से हतास होके उस टाइम पर राम चरण ने दोबारा ट्राई ही नहीं किया और वापस रीजनल सिनिमा करने लेगी और उसके बाद वो फिर से SSR के साथ वापस आई क्योंकि राजा मॉली हिट की गैरेंटी जो होते तो यहाँ पर मैं कहना चाहता हूँ कि बाकी साउथ स्टार्स भी बहुत बड़े पैन इडियर स्टार बन सकते थे बड़ बाक सपिस का एक फटका खाने के बाद उन्हें ने पैन इडियर बाक सपिस दंगल से अपना नाम कटवा लिए और हार मान ली बड़ प्रवास की जब मल्टिबल मूवी स्टार्स भी ही तो पैन इडियर लेवल पे उन्हें तब भी हार नहीं मानी और रिजल्ट की परवा किए बिना अपना काम करते रहें और क्या बस पैन इडियर मूवी रिलीज करने से यही तुम बिग पैन इडियर स्टार बन सकते हो तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ कंटिनुवसली पैन इंडिया मूवीज करना एनफ नहीं है पैन इंडिया लेबल पर बिग स्टार बनने के लिए प्रभास ने कंसिस्टेंसी के साथ साथ मूवी रिलीज करने के साथ एक और मास्टर स्टोक खेला जिसे बाकी साथ स्टार्स चूक गए तो क्या था हुआ मास्टर स्टोक तो देखो पैन इंडिया लेबल पर अगर स्टार बनना है तो स्क्रिप्ट सेलेक्शन एक बहुत इंपोर्टेंट चीज है क्योंकि हर सल पैन इंडिया लेबल पर काफी बड़े और एक्स्टा ओडिनरी प्रोजेक्ट्स आ रहे होते तो हमारे मम्मी बापा हमसे चितना एक्सपेक्ट नहीं करते उससे जादा ओडियंस से एक्सपेक्टेशन हाई होती है इन फिल्मों से उपर से जब कोई स्टार पैन इंडिया बनाता है तो उसको दो चीजों का खास ख्याल रखना होता है पहला रीजनल ओडियंस को तो सटिस्पाई करना ही होता है साथ इसाथ बाकी रीजन की ओडियंस को भी अट्रैक्ट करना होता है और अगर पैन इंडिया लेवल पर सबको एक्साइट करना है एक मुवी से तो वो मुवी यूनीक होनी चाहिए लाइक कांतारा हनुमान या फिर एक्स्टा ओडिनेरी होनी चाहिए लाइक आरारा और बाहु वली लेकिन अगर तुम ओडिनेरी या रेगुलर मास्ट मूवी से पैन इंडिया स्टार बननी की सोच रहे हो तो बहुत बढ़का वाला बुर्बाक हो तुम और जब भी किसी ने टिपिकल मास्ट मूवी से पैन इंडिया लेवल पर ट्राई किया तो उसको मूँ की खानी पड़ी मेजर एक्जाम पाले दसरा जो हिंदी में नहीं चले उसके बाद लाए गए और फिर केजियक की सस्ती कॉपी कबजा कबजा तो भाई हिंदी तो छोलो ठीक से अपनी इंडेस्ट्री यानि कनड़ा इंडेस्ट्री के बॉक्स ओपिस पर ही ठीक से कबजा नहीं कर पाई इंडियन 2 डबल आई स्मार्ट और आने वाले टाइम में दो बड़ी पैन इंडिया मूविस रिलीज होने जा रही है दिवारा और गेम चेंजर जिनकी नौर्थ ओडिन्स में कुछ खास हाइप नहीं दिख रही है और उसके बाद कलकी जिसका कॉंसेट विदाउट एनी डाउट हॉलिवूड के लेवल का था और प्रभास की जो मूविस नहीं भी चली लाइक साहो रादे सहाम अधी पूरुस वो भी ऑन पेपर बहुत इक्साइटिंग लग रहे हैं लेंक कुछ मांडू किसम के सांडू डिरेक्टर्स ने साथ सतरोड के इस प्रोजेक्ट में आग लगा दी और अगर प्रभास के लाइन अप को देखते हैं तो जैसा के रिसेंटली उन्होंने एक साइंस पिक्शन फिल्म कलकी की इसके बाद वो एक हॉरर कॉमेडी राजा स क्योंकि हमेजा से हमने देखा है कि हॉलिवुड की सूपर स्टार्स ही होते हैं जो अलग-अलग जॉनर्स को इतना एक्स्प्लोर करते हैं और कहीं प्रभास भी वही चीज़ कर रहे हैं यहां पर एक और प्रभास को बाकी सावत स्टार्स से एकदम अलग बनाती है वह थी उनका डेडिकेशन और रिस्क टेकिंग अबिलिटी जा पांकी सावत इस्टार्स टिपिकल मसाला इंटर्टेनर साइन करके सेव खेलते हैं और हर साल मूवी लेके आ जाते हैं यह सोचके कि कहीं हम एर्रेलिवेंट ना हो जाए बट वही प्रभास में बाहु वाली इसके लिए जी तोड़ मेहनत की फॉर्स राइडिंग सीखी मूवी उन्हें दो दो केरेक्टर प्ले किये इसके लिए उन्हें वेट लॉस और गेन भी करना पड़ा और एक मेंस्ट्रिंग सूबर स्टार का इतना डेडिकेशन दिखाना एक मूवी के लिए बहुत रेयर हो पेंडिया स्टार में कुछ खास इंट्रेस्टी नहीं है अब अगर उनकी बात करें जिनको इंट्रेस्ट नहीं है तो वो है विजय थलपती अब तुम बोलेगा कि इनकी last few movies तो हिंदी में release हुई थी तो एक बात बता था विजय ने खुदी लियो के producer को कहा था कि इस movie को बस Tamil audience के लिए बनाते हैं बट producer ने किसी तरह विजय को convince किया और movie को multiple language में release करवाया लेकिन हिंदी audience को ठीक वैसा ही treat किया गया जैसे हम किसी हरामे relative को साधी में formality के लिए पूछ लेते हैं कि यहाँ बाई मेरे लड़के या लड़की की साधी है तो आ जाना मूँ उठा के ठलापती के नाम पर अगर थोड़ा बहुत भी promotion किया होता तो साध लियो 100 करोड कमा जाती हिंदी audience थे वैसे भी बीजे इतने बड़े सुपर स्टार है साध के तो उनको हिंदी market से कोई खास ज़रुरत नहीं हिंदी कलेक्शन के बिना भी उनकी फिल्वा ने 500 तो 600 करोड का कलेक्शन किया तो अगर एक और दूसरे सुपर स्टार की बात करे तो वो है महेज बाबू तो as you all know की पैन इडिया मुवीज का ट्रेंड बाभू बेली टू के बादी सुरू हो गया था और साध की हर बड़े स्टार ने पैन इडिया लेवल पर अपनी मुवीज को रिलीज करना स्टार्ट किया था अकेले महेज बाबू यह ऐसे सुपर स्टार थे जिन्होंने अपनी फिल्म को हिंदी लैंगूज रिलीज नहीं किया जिसे साब पता चलता है कि उनका कुछ खास इंट्रेस्ट नहीं है हिंदी मार्केट में और उनकी यह स्टेटमेंट इस बात को और ज्यादा क्लियर कर द अब वो बता लगे कि आने वाले टाइम में महेज बाबू एसे स्राजा मॉली की पैन इडिया फिल्म में नजर आएंगे बदा चांसेस आर कॉइट हाई कि उसके बाद वो वापस से तेलगू फिल्मों में ही काम करें और उनका फरकी नहीं परता कि डिरेक्टर कौन से पोटेंसियल नजर आता है तो वो करते हैं और यहां पर अगर मैं आपको अपनी पर्सनल आप्जर्वेशन बताओ अब प्रभास तो प्रभास ने आज सब अचीब कर लिया है पैन इंडिया लेवल सबसे बड़े सूपर स्टार है वो तो मेरे अकॉर्डिंग वो जो भी प प्रभास तलिगों सिनमा के लिए कर रहे हैं और आपको एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग बात बताता हूँ मिजर्वेटी लोगों को यह लगता होगा कि बाहु बली टू के बाद ही साउच सूपरस्टार ने हिंदी मार्केट को इस्क्लोर करना सुरू किया पर बाहु बली पहले ही बहुत से सूपरस्टार्स ने कुछ पैन इंडिया लेवल मूवीज की थी और कुछ ने बहुत से हिंदी मूवीज भी की थी और हिंदी में हिट भी धी थी पर एग्जांपल वेंकेटेस जिन्हों ने 90s के ताइम पर दो हिंदी मूवीज में काम किया जैसी कि अना गर्जुना ने जक्मॉक खोदागवा जैसी मूवीज में इंपॉर्टेंट रोल प्लेई किये तो वही सूरिया ने रख्ट चरीत टू नाम की मूवी में काम किया इस मूवी को हिंदी और तलगो दोना मूवीज में सूट किया गया तो वही धनुज जैसे तमिल स्टार ने र लंग्विज के साथ-साथ हिंदी में भी रिलीज करते आएं बट फिर भी हिंदी मार्केट में रजनी सर का बहुत अपिस्फुल प्रभास के आसपास भी नहीं है और इसका असली रिजन है रजनी सर की स्क्रिप्ट सेलेक्शन जार रजनी कान जैसे एक सूपर स्टार ने प्रभास के मूविज करते रहें जिसकी वैसे हिंदी पबली को वह उतने अपीलिंग नहीं लगे और अधर एंड प्रभास ने अलग अलग जॉन्वर को एक्स्ट्रोर किया और पबली को हर बार कुछ यूनीक और एक्स्ट्राइडिनरी दिने का ट्राई किया लेक्शन यह आता ही कि चलो as of now तो प्रभास को कोई imat कोई आस सकते हैं और कॉन से सूपर सटार है जो आने वाले प्रभास जैसे सेवर को भी घास खिला सक्ते हैं देखो अगर मैं तुमसे पूछता हूँ कि साउत का कौन सा स्टार है जो प्रभास को तगड़ा कॉंपिटिशन दे सकता है तो आई तिंग बहुत से लोगों के दिमाग में कोई नाम ही नहीं आएगा और कुछ लोग के दिमाग में कुछ नाम आया भी होगा तो वो होंगे अलू अर्जुन, यस, रामचरन और एंटियार मार्केट में बॉक्स अपिस्पुल कैसा होगा और वैसे याद आए कि इन दोनों के यह उपर राजा मौली कर्स चल रहा है और अगर अलू अर्जुन और यस की बात करें तो अलू अर्जुन पुस्पा 2 से मजाक मजाक में हिंदी बेल्ट में 500 करोर दे देंगे बट इनका स्टारण नॉर्थ में कितना और्गैनिक होगा उसका पता उस मूवी से चलेगा जो पुसपा 2 के बाद रिलीज होगी और अगर यस की बात करें तो इनके आने वाले फिल्म टॉक्सिक की बहुत जादा हाइप है तो अब देखना ये होगा कि क क्या वो फिल्म में अपनी हाइप की अकॉर्डिंग बॉक्स अप इस नंबर जेनरेट कर पाती हैं वेल यस की टॉक्सिक जैसा भी प्रफॉन करें उसके बाद यस रमायन में रावन का रोल प्ले कर रहे हैं और वो फिल्म अगर अच्छी बन गई यूरू तो विदाउट जनी डावड वर्ड वाइल्ड वो टू थाउजन करोड का कलेक्शन कर सकती है क्योंकि इसमें यस और रनवीर कपूर जैसे दो बड़े सूपर स्टार साथ में होंगे तो अगर वापस से प्रभास पर आये तो देखो पोस्ट वाववली प्रभास को भी राजा मॉली कर्स बस्वेल करना पड़ा था राजा मॉली कर्स मेरा मतलव है कि राजा मॉली इतने एक्स्टा ओव्डिनेरी मुवीस बनाते है कि उनके साथ मॉववीस करने के बाद चले कर लेकर पबलिक की एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा यह ह度ाई इसलिए उनके ऊपर एक्स्टा- वेल इन 6 मूवीज में से 4 मूवीज तो लगवग 1000 क्रोड का कलेक्शन करेंगी मतलब 2027-28 तक प्रभास का दबदबा और भी ज़्यादा होगा और इनके पास 6-1000 क्रोड वाली फिल्म भी भूगी और ये सोच के लगता है कि सायद जिन सूपरस्टार्स का नाम मैंने उपर लिया है वो भी प्रभास को उतना कॉम्पेटिशन ना दे पाए क्योंकि प्रभास उनसे बहुत ज़्यादा आगे निकल चुके होगा तो सायद इस मूवी के बाद उस स्टार को किसी प्रोडियूसर अपनी फिल्म में अगली बार नहीं लेता और ना ही कोई ओडियन्स उस स्टार के अगली कोई फिल्म ठीटर में देखने जाती है लेकिन अधीपूरी इस ऐसी मूवी करने के बाद भी ओडियन्स में उनका प्यार और उनका क्रेश खत्म नहीं हुआ और मेरे अकॉर्डिंग इसका रीजन था उनका हमबल बिहेवियर और गिविंग नेचर जड़ा इमाजन करो अगर किसे स्टार के फिल्म धंडड़ करोड भी कमा लेती है तो इसमें अलगी अरोगेंस आ जाता है बड़ जो स्टार थाउजन करोड की बॉक्स अपिस देता है उसमें दूर दूर तक अरोगेंस नहीं है तो मेरे अकॉर्डिंग उनके आपस्क्रिंग बहुत ही रियल इंप्योर परस्नेलिटी और यही बात उने दूसरे से बहुत इस्पेसल वनाती प्रवास आपस्क्रिंग कैसे है वो चीज मेरे से बहतर पृत्विरा सुक्मारन आपको बताएं प्रवास कर्वास करें वो भूत्य कि आपको डैश बीकिषर को वर प्रवास करें वोट्रीव ब्लोग यही बाथिवार्याMy ने तूसरे के विरेगा है तो गाइस इस वीडियो का आप यही पर खत्म करते हैं, बाकि आप आपने थॉट्ट जरूर सेयर करना अबाउट प्रभास और सावधिस्टार्स, I would love to read them. तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ठोको कदी-कदी सब्सक्राइब भी कर दिया करो, तो मैं मिलता हूँ तुमसे एक और इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए हर-हर महा दिल.